स्वस्थ और बलवान नागरिक ही देश को प्रगति के रास्ते पर ले जा सकते हैं। आज के बालक कल के नागरिक होंगे। ऐसे बच्चों को जन्म देने वाली मां यदि Anemia से पीड़ित हो तो स्वस्थ बच्चों का जन्म कैसा होगा? हाँ, भारत में लगभग 60 प्रतिशत महिलाएं Anemia से पीड़ित हैं। अमीर और गरीब घरों में, शहरों और गांवों में, चाहे कहीं भी हों, नाबालिग लड़कियां, महिलाएं Anemia के शिकार हैं। Anemia की समस्या से पीड़ित लोग थके हुए नजर आते हैं और वे हाथों और पैरों में सुन्नता महसूस करते हैं। उनकी त्वचा पर सिलवटें दिखाई देते हैं। पीली चेहरे और निर्जीव सी दिखने वाली आंखें Anemia के लक्षण हैं। Anemia से ग्रस्त महिलाओं के शिशु जन्म के समय कम वजन के होते हैं। दूध पिलाने वाली माताओं में बच्चे के लिए पर्याप्त दूध उत्पन्न नहीं होता। परिणाम स्वरूप बच्चों में बीमारियों से लड़ने की शक्ति नहीं होती और वे अक्सर बीमार हो जाते हैं। कई बार शिशु के जान के लिए खतरा साबित हो सकता है। क्या इस समस्या का समाधान नहीं है? क्या यह समस्या इतनी जटिल है? नहीं, अवश्य इस समस्या का समाधान है। Anemia से बचने के लिए कई आसान तरीके हैं। इसके लिए अधिक खर्च भी करने की जरूरत नहीं है। हमारे प्रतिदिन के भोजन में लौह की कमी के कारण हमें Anemia हो सकता है। हाँ, अपने भोजन में लौह युक्त पदार्थों को अवश्य शामिल करें। हरी पत्तेदार सब्जियां, तरकारी, अनाज, दाल और फल नियमित रूप से खाएं। ये अपने शरीर में लौह की आवश्यकता को पूरा करता है। इन पदार्थों के सेवन से अपने शरीर को चुस्त और स्वस्थ रखने में मदद मिलती है। ध्यान से सुनें, हरी सब्जियां, अनाज, दाल, फल जैसे खाद्य पदार्थ ही आपके शरीर को स्वस्थ रखते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां, तरकारी भरपूर खाएं और Anemia से बचें। महिलाएं अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दें और आने वाली पीढ़ी को भी स्वस्थ रखें। अपने देश के लिए स्वस्थ नागरिक प्रदान करें और देश को शक्तिशाली बनाएं। याद रखें, आहार को औषधि के रूप में खाएं, अन्यथा औषधि ही आपका आहार बन जाएगा।